मतलब आपको एक चीज़ बता देता हूँ, अगर दुनिया में मुसल्मानों के लिए जन्नत जैसा कोई फील है तो वो इंडिया में है क्यों हिला डाला ना अक्सर पाकिस्तानी एक बात कहते हैं कश्मीर बनेगा पाकिस्तान आप क्या कहेंगी इस पर मुंबई ऐसा लगता है कि भारत में जो जन्नत है मुसल्मानों के लिए वैसी जन्नत पूरी दुनिया में मुसल्मानों को कही नहीं मिल सकती जो पाकिस्तान के मुसल्मान जन्नत लेने के लिए बक्तरूरों के पास जाते हैं इंडिया का मुस्लमान वह जनत भारत के अंदर अभी पा रहा है यह बात को न बोल रहा है यह बोल रहे है भारत के मुस्लमान और किसको बोल रहे है पाकिस्तानी यूटूबर्स को पाकिस्तानी यूटूबर्स जो इंडियन मुस्लिम्स को वीडियो गोल करते है और उनसे भा करवाने की कोशिस करते हैं लेकिन उन्हें मूग की खानी बढ़ रही है क्या क्या बाते हैं तो लिए देखते हैं मतलब आपको एक चीज बता देता हूं अगर दुनिया में मुसल्मानों के लिए जन्नत जैसा कोई फील है तो वो इंडिया में क्यों हेला डाला ना आपने सुना होगा अकसर पाकिस्तानी एक बात कहते हैं कशपीर बनेगा पाकिस्तान आप क्या कहेंगी इस पर ये कहके नथ को आपकी मृढ ने अपना बेडा गरक कर लिया है आप मुंबई की बात करें मुंबई ऐसा लगता है कि हम लोग न्यू यॉयॉर्क पर फैर रहे हैं इम्रान खान एक अल-जजीरा को इंटर्वी दिया उसको मैंने डिटेल से पढ़ा अच्छा उसमें वो कह रहे हैं कि जिनाब इंडिया जो है आज एशिया टाइगर बना हु हम ऐसे अना परस्त हैं जो हार कर भी कहते हैं कि वो मन्जिल ही बदकिस्मन थी जो हमें पाहन न सकी और इस पुरे शेयर को में आपकी कंट्री के अकॉर्डिंग देखूं तो मैं एक वर्ड में डिस्ट्राइब कर सकती हैं कि इसको जहालत कहते हैं जिसे वो परे बाद ही न जलती हैं एक थौटफुल डायलॉग चलता है ऐसे नहीं चलता है कि ओई चलिए हमारे पास नुकलर बंब है फंड दीजिए चलि हमारे पास यह वाला बॉम है तो आप हमें पंड दीजिए यह सब चीज बहुत देर तक नहीं चलने वाली है आप के अग करते हैं लोगों को कि क्या सही रह सकता आपके लोगों के बिकिस एंड ओड दे जो आम लोग है आपकी कंट्री के बिचारे वही सफर करेंगे अच्छा निका जी साप नुकलियर बॉम की बात कर रहे हैं उसको तो आई एमेफ नहीं बोल जिया है कि अगर आपको मजीद कर्जा चाहिए तो कि हमारे हुक्मरान मजीद कर्जा लेने के लिए उसे किसी कंट्री को बेचने को भी तयार है और शायद यह सौधिया का नाम आ रहा था कि हम अगना नुक्रियर बॉम जो है वो शायद सौधिया को बेचने जा रहे हैं जिसके ओपर हम इतना तिरते हैं वही बिचारा दाओ पर लग गया है यहां मुसलमानों का कोई पावन्दी नहीं है आप लोग जैसे मैं तो दो चार इंटर्व्यू देखा काफी दिनों से देख रहा था तो मैं सूचा किसी के साथ करनेक्ट के मैं यह जबाब दूंगा कि आप लोग अपना सूचिए अपना तरह की किजिए अ एड के सहरे चल रहे थे आप लोग अभी आपका उजीर आजम जितने भी मैं तो यह सोच के हैरान हो जाता हूं कि एक कंट्री में अजब कोई भी प्राइम मिनिस्टर अपना कर्म्स कंप्लीट नहीं कर पाया पहले यह सुचिया अगर कर और सबसे बड़ी बात यह है कि मुसलमानों के अंदर इमान रहना चाहिए तब ही ओ अल्ला के रहमत के बरकार रहे है आपका कंट्री में जितने भी ओजीर आजम थे आर्मी चीप थे यह थे हो थे मुझे नहीं लेगता है वो लोग इमान दर है अपने आम पाप्लिक के लिए नॉर्मल पॉपलेशन के लिए कुछ सोचा है नहीं तो बाजुआ रिटाइड होके लंडन में नहीं रहते हैं हमारे यहां पर आप उठा के दीख लीजिए एजे इंडिपेंडेंडेंस से आज तक कोई भी आर्मी चीप कोई भी मिनिस्टर अपना टाम्स ख़तम करके फॉरम ने जाके रिसिडेंसियल सिप्ट किया है वो इंडिया में रहते हैं आपको दिखाया है कुछ दिर पहले कि मैं यह घर बना रहा हूं वी फिलाल लिक साल से बना रहा हूं बहुत खर्चा है इसलिए थोड़ा काम स्लो चल रहा है तो जब म आर्प में बीट्रो 2 पर भुटेला बेटिया उन्दिया का टाेजुर्णा फोरह में टामें थे कुछ वरे चुन आर्देंसिंद्ट है इसाएध धुम्हित Bisakā बस डाइमन दागे मैं तो प्रक्ता सब्सक्राइक तिक हो लंगा कि एक अषिए कंट्री के अंदर इपिछ एक अशीं को अप इससे नहीं नाधा दिया मूंबई की बात करें मूंबई एसा लगता है कि हम लों नूग न्यू यॉक पर चुड़ देखें कि आप उनकी है यहां पर जो है टो है आपक हुआ है। हुआ को हमारी हो भिंटर कर लेका हमारे कुछ है। कि अपने अड़ई हहां का हुद के लिजो पॉँच कने हमेशा करते हम नहींडिन मोधी के यहां सही बहुतरी पर्फॉyss परफॉर्म कर सकता है। आपर एक और सिच्वेशन है, इम्रान खान साब जो है ना वो इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस जो है वर रखते हैं, लेकिन वो ऐसे पॉलिटिशन नहीं रखते हैं अचानिका, अब मुझे बताएं कि अगर हम कमपारिजन करें आजाद कश्मीर का और जमो कश्मीर का, तो आप क्या फरत देखते हैं दोनों कश्मीर में? के पास स्कूल्स इतने नहीं है कि प्रॉपर एजुकेशन ले सके या शायद मेरे पास गलत इंफॉर्मेशन हो आप मुझे जाद उस पर एंडलाइटन कर सकती है बट मैं क्या कर सकती हूं कंपार इन दोनों के कि हमारे कश्मीर में साथ आठ मैडिकल कॉलेजिस हैं और बहुत कंट्रीज में जाएंगे मैडिकल की डिग्री लेने के लिए आपको 40 लाख पे करने पड़ते हैं यहां के गामेट कॉलेजिस में आपको एन्वली 12,000 रुपे बरने हैं 6,000 रुपे बरने हैं पाकिस्तानी यूटूबर्स को भाई मुग पे थपड मारें मतलब की पेल डाला है भाई जो पाकिस्तान के यूटूबर भाई इंडिया के लोगों से पूछते हैं इंडिया के मुसल्मानों से पूछते हैं कि यार बताइए आप कितने प्रेशान हो जो रड़क थी जो पा पागिस्तान वालों के मूपे बोलता है हम तो बहुत मज़े से रहे हैं मुसलमानों के लिए जो जन्नत है वह इंडिया से बड़ी कोई जन्नत नहीं है पागिस्तान मतलब पूरी दुनिया में और दुसरी तरह भाई एक कश्मीरी लड़की है जो की कंपेर कर दिया है बता र नहीं होना चाहते हैं और तुम लोग जवर्दस्तिन के पीसे बड़े रहते हैं दिखावा करते हो भाई चाहरेगा तो भाई वीडियो देखें बहुत मज़ा है और बहुत सैटिस्फेक्शन मिला होगा कि इंडिया मुझे